नमस्कार, InKhabar में आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव में करारी हार के बाद कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi ने जो इस्तीफे की पेशकश की थी, उसके बाद कांग्रेस कार्य समिति की बैठक हुई और वही हुआ जिसकी उम्मीद थी, यानी कि उनकी इस्तीफे की पेशकश को खारिज कर दिया गया और ये डिसीजन हुआ कि आपको इस्तीफा देने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि संघर्ष करने की ज़रूरत है। साथ में उनको इस बात के लिए अधिकृत किया गया कि यदि आपको लगता है कि संगठन में कहीं कमजोरी है तो आप बदलाव कर सकते हैं, सांगठनिक परिवर्तन कर सकते हैं। इसका मतलब समझ रहे हैं, मतलब ये कि अध्यक्ष की कोई गलती नहीं है, गलती किसकी है, दूसरे पदाधिकारियों की, लिहाजा आप चाहें तो उनको बदल सकते हैं। यही कांग्रेस की कल्चर है कि आ, उसके सामने दिक्कत ये है कि चूँकि नेतृत्व नई पीढ़ी के नेतृत्व का विकास नहीं हुआ, कोई दिख नहीं रहा है, ऐसा कहा जा रहा है कि कोई दिख नहीं रहा है, लिहाजा Rahul Gandhi फिलहाल मजबूरी है कि Rahul Gandhi नहीं तो कौन। हालांकि बाहर के जो नाम आ रहे थे उसमें अशोक गहलोत का नाम लिया जा रहा था, कैप्टन अमरिंदर का नाम लिया जा रहा था, मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम लिया जा रहा था, लेकिन वो नाम सिर्फ लिया जा रहा था। कांग्रेस इस बात के लिए तैयार नहीं हुई। और जो अंदर की खबर आ रही है उस खबर के मुताबिक पहले जो Rahul Gandhi ने पेशकश की थी अपनी मां सोनिया गांधी से, जो कि अब कांग्रेस में कोई पदाधिकारी नहीं है, कांग्रेस कार्य समिति की सदस्य हैं और यूपीए के चेयरपर्सन हैं, तो उनको समझाया गया था कि आपको ये पेशकश करनी भी है तो कार्यकारिणी के सामने कीजिए, और साथ में प्रियंका गांधी को भेजा गया था समझाने के लिए कि आपको इस्तीफा देने की ज़रूरत नहीं है। बताते हैं कि एक स्वर से कार्य कार्य समिति के बैठक में इस्तीफे की पेशकश को नामंजूर किया गया, उनको और अधिकार दिया गया कि आप चाहें तो परिवर्तन कीजिए। और अब कांग्रेस की क्या भूमिका होगी वो कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताई है कि ईरान पे प्रतिबंध के बाद जो है ईरान पे प्रतिबंध के बाद जो है तेल में आग लगने वाली है, लिहाजा महंगाई की समस्या पैदा होने वाली है। किसानों के लिए जो है, किसान जो है यदि अतिवृष्टि होती है या सूखा पड़ता है तो बदहाल होने वाले हैं। किसानों का मुद्दा अलग है, नौजवानों का मुद्दा अलग है, महंगाई का मुद्दा अलग है। इन सारे मुद्दों पे आप लड़िए, सड़क पे उतरिए और सकारात्मक विपक्ष की भूमिका निभाइए। ये सब तो ठीक है, सकारात्मक विपक्ष की बिल्कुल भूमिका निभानी चाहिए, क्योंकि अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को इतना बड़ा मैंडेट मिला है, लिहाजा उस जन जनतंत्र में उस जो जनता ने कहा है उसका आपको सम्मान करना चाहिए, अच्छी बात है। लेकिन कांग्रेस के सामने जो सबसे बड़ा यक्ष प्रश्न है वो ये कि तीन राज्यों के विधानसभा चुनाव में जब कांग्रेस जीती थी, जब तब चुनाव हुए थे पांच राज्यों में, लेकिन मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़, हिंदी पट्टी के तीनों राज्यों में कांग्रेस की सरकार बनी। उस समय Rahul Gandhi को ये क्रेडिट दिया गया, नो डाउट वो उन्होंने पहले से अपने को मैच्योर भी किया है, मेहनत भी की थी, सब कुछ किया है, लेकिन उन्हीं प्रदेशों ने अब जो है कांग्रेस को ठुकरा दिया। और ठुकराने के बाद जो है बीजेपी का, या यूं कहें कि सिर्फ मोदी का, मोदी फैक्टर चला, मोदी को चुन लिया, अब बीजेपी आ गई शासन में। तो अभी इसी साल तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव है, महाराष्ट्र में, हरियाणा में है और झारखंड में है। और अगले साल तीन राज्यों में विधानसभा चुनाव है, दिल्ली में है, जम्मू कश्मीर में है और बिहार में है। तो ये जो छः राज्य के विधानसभा चुनाव बिहार में तो अगले साल के लास्ट में छः राज्य के जो विधानसभा चुनाव है, अब उसके लिए कांग्रेस को कमर कसनी है। तो कोई और या Rahul Gandhi, तो कांग्रेस ने चुन लिया कि Rahul Gandhi, क्योंकि Rahul Gandhi जो है अभी तक ठीक कर रहे हैं कांग्रेस के हिसाब से। दरअसल कांग्रेस की जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो ये दिक्कत है कि जिस तरह से उसे पीढ़ीगत बदलाव करना चाहिए था, जिस तरह से उसे नेतृत्व का विकास करना चाहिए था, यंग चेहरे को आगे लाना चाहिए था, दूसरे को मौका देना चाहिए था, उसमें कांग्रेस कहीं ना कहीं चूकी है। और अभी भी वो गांधी परिवार का जो औरा है उससे बाहर नहीं निकल पा रही है। और एक तरह से कह सकते हैं कि जो यूपीए के चेयरपर्सन या कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य हैं या पूर्व अध्यक्ष सोनिया गांधी हैं, अभी भी कहीं ना कहीं वो पुत्र मोह में दिख रही हैं, क्योंकि उनका दबाव है कि Rahul Gandhi पद पे बने रहें। तो जब सोनिया गांधी का जो इशारा होगा, कांग्रेस के कल्चर को, परंपरा को, कार्य कार्य प्रणाली को जो जानते हैं, समझते हैं, उन्हें अच्छी तरह से पता है कि कार्य समिति वही करती है जो गांधी परिवार करता कहता है। और गांधी परिवार में से यदि माँ सोनिया गांधी नहीं चाहती हैं तो स्वाभाविक है कि Rahul Gandhi अभी बने रहेंगे। कांग्रेस ने जो दूसरी गलती की वो कि प्रियंका गांधी को हड़बड़ी में लॉन्च किया गया। जो जिस प्रियंका गांधी से उम्मीद की जा रही थी कि वो एक पूरा चुनाव जिताएंगी, उनको हड़बड़ी में महासचिव बना करके आधे उत्तर प्रदेश का चार्ज दिया गया। और अब वो प्रियंका गांधी वोट परसेंटेज कहाँ तो बढ़ना था, वो वोट परसेंटेज और घट गया। और जहाँ यूपी में दो सीटें मिलती थी, पिछले चुनाव में दो सीटें मिली थी, मोदी की सुनामी में आंधी में दो सीटें मिली थी, वो इस बार जो है एक हो गई। Rahul Gandhi अमेठी से हार गए, फिर भी सब कुछ कांग्रेस में ठीक है और अध्यक्ष बने रहेंगे Rahul Gandhi. तो आप देखते हैं आगे और क्या करते हैं, इस खबर पे हम नज़र बनाए हुए हैं, जो भी अपडेट होगा हम आपको अपडेट कराते रहेंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।